भारतीय टीम जिस तरह आईसीसी के टूर्नामेंट्स में शिकस्त खा रही है, न्यूजीलैंड से, ऑस्ट्रेलिया से, इंग्लैंड से, दो वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल हारी हुई है, एक T20 World Cup का सेमीफाइनल हारी हुई है, एक वनडे के वर्ल्ड कप का फाइनल हारी हुई है। इस फाइनल हारने के बाद भारतीय मीडिया ने टीम को चोकर्स के लक़ब से पुकारना शुरू कर दिया है और भारतीय अवाम का शदीद रद्द-अमल भारतीय टीम के ऊपर आना स्टार्ट हो गया है। Rohit Sharma और अजीत अगरकर ने भारतीय स्क्वाड का ऐलान किया वर्ल्ड कप के लिए। उस स्क्वाड के अंदर आपको पता है कौन कौन से प्लेयर्स हैं। पांच उन्होंने बैट्समैनों को रखा, चार ऑलराउंडर्स को रखा, दो विकेट कीपर को रखा और साथ दो स्पिनर्स को रखा और तीन फास्ट बॉलर के साथ भारतीय टीम गई है। लेकिन भारतीय टीम का जो रिकॉर्ड है आईसीसी टूर्नामेंट्स के अंदर, उसको लेकर भारतीय मीडिया और भारतीय अवाम के अंदर एक शदीद गम और गुस्से का इजहार किया जा रहा है। भारतीय जो अवाम है वो अपनी टीम को उल्टे नामों से पुकारना स्टार्ट हो गई है। भारतीय अवाम चाह रही है कि भारतीय टीम ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड और न्यूजीलैंड से world test championship, T20 world cup और 50 ओवर वर्ल्ड कप का बदला ले। क्या भारतीय टीम बदला ले सकती है? भारतीय टीम का ऐलान होने के बावजूद भी इस टीम के अंदर खामियां हैं। अभी खामियां क्या हैं? भारतीय टीम के अंदर ऑफ स्पिनर कोई नहीं है। भारतीय टीम ने चार स्पिनर्स खिलाए हैं, तीन लेफ्ट आर्म स्पिनर्स हैं और एक है leg break Yuzvendra Chahal. Off spinner कोई नहीं है। और सबसे जो बड़ी कमजोरी है इस वक्त भारत की, वो है भारतीय टीम के ऊपर प्रेशर, मुसलसल आईसीसी टूर्नामेंट्स हारने का प्रेशर। ये प्रेशर भारतीय टीम लेकर जा रही है वर्ल्ड कप खेलने के लिए। क्या इस भारतीय टीम इस प्रेशर को तोड़ सकेगी? भारतीय टीम हर मर्तबा आईसीसी टूर्नामेंट में जलील होकर वापस आ जाती है, फाइनल खेलकर, सेमीफाइनल खेलकर। पाकिस्तान के साथ मुकाबला है, लेकिन भारतीय अवाम जो चाह रही है वो चाह रही है कि न्यूजीलैंड, ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड को हराए भारतीय टीम। भारतीय अवाम का पाकिस्तान के साथ इस मर्तबा कोई ताल्लुक नहीं है, लेकिन भारतीय जो टीम है उसके ऊपर जो प्रेशर है वो इन टीमों से ज्यादा पाकिस्तान का प्रेशर है। ये अजीब सी खिचड़ी पकी हुई है। पाकिस्तान टीम को लेकर भारतीय जो टीम है वो फुल अंडर प्रेशर है। इसका इजहार अजीत अगरकर ने press conference में भी किया था। उनसे ये पूछा गया था कि पाकिस्तान का पेस बॉलिंग अटैक जिसमें नसीम, शाहीन, हारिस रऊफ और मोहम्मद आमिर शामिल हैं, उनको कैसे टैकल करेंगे, क्या स्ट्रेटजी होगी आपकी। उसके लिए अजीत अगरकर ने बोला कि उसके लिए हमने virat kohli को रखा हुआ है। लेकिन अजीत अगरकर, virat kohli सिर्फ एक बॉल का प्लेयर है, एक बॉल उसको अच्छी पड़ गई तो virat kohli का पता नहीं चलना। और बैड डे, जो बैड डे है, हर बैट्समैन का बैड डे हो सकता है, हर टीम का बैड डे हो सकता है, हर टीम का अच्छा दिन भी हो सकता है, हर बॉलर का अच्छा दिन भी हो सकता है। ये चीजें मैटर करती हैं। टी ट्वेंटी के अंदर कुछ भी पॉसिबल है। न्यूजीलैंड के बच्चों ने आकर पाकिस्तान को मार दिया। अब T20 World Cup के अंदर जो अजीत अगरकर हैं वो कह रहे हैं कि भारतीय जो बैट्समैन virat kohli है वो पाकिस्तान के पेस बॉलिंग अटैक को निस्तो नाबूद कर देगा। अजीत अगरकर हकीकत से बहुत दूर हैं। अजीत अगरकर को ये पता होना चाहिए कि बैट्समैन सिर्फ एक बॉल का बैट्समैन होता है और बॉलर के पास छह बॉलें होती हैं। भारतीय टीम का टॉप ऑर्डर बहुत स्ट्रांग नजर आ रहा है, लेकिन मिडिल ऑर्डर के अंदर वो स्ट्रांग है लेकिन इतना स्ट्रांग नहीं है। अगर Rinku Singh को भारतीय टीम के अंदर सेलेक्ट किया जाता, रिजर्व में ना रखा जाता Axar Patel की जगह के ऊपर, क्योंकि आपके पास एक रविंद्रा जडेजा की सूरत में Axar Patel से अच्छा रविंद्रा जडेजा बॉलर और ऑलराउंडर है। Axar Patel से आप क्या दो बॉलर खिलवाओगे, Axar Patel और रविंद्रा जडेजा को इकट्ठे खिलाओगे? नहीं, आपको Rinku Singh को डालना चाहिए था। आजकल Rinku Singh इस तरह का बैट है कि मुझे उसको आउट करने के लिए किसी टीम के पास बॉलर नजर नहीं आता कि जो Rinku Singh को काबू कर सके। बैड डे, बैड शॉट या बैड लक, वही Rinku Singh को आउट कर सकती है। पाकिस्तान के पास, Australia, New Zealand, England, South Africa, किसी के पास इस तरह का बॉलर मुझे नजर नहीं आ रहा जो Rinku Singh को पकड़ सके। लेकिन भारतीय टीम ने सबसे बड़ी गलती ये कर दी है जो Rinku Singh को उन्होंने रिजर्व में डाल दिया। भारतीय टीम के अंदर फास्ट बॉलर जो नजर आ रहे हैं, फास्ट बॉलिंग अटैक भारत का इतना स्ट्रांग नहीं है जितना कि वर्ल्ड कप, पिछले वर्ल्ड कप के अंदर था या ओडीआई वर्ल्ड कप के अंदर था। Arshdeep Singh फॉर्म में नहीं है, मोहम्मद सिराज की खुल के पटाई हो रही है, लेकिन सिर्फ एक बुमराह ही बुमराह है जो कि फास्ट बॉलिंग अटैक को लीड करेगा भारत की तरफ से। अगर बुमराह का साथ किसी ने ना दिया तो बुमराह का भी वो कटापा होगा कि बुमराह अपनी लाइन और लेंथ भूल जाएगा। स्पिन बॉलिंग अटैक भारत का बहुत स्ट्रॉन्ग है, साथ में hardik Pandya अगर बॉल डालता है, अगर पूरा फिट है तो, अगर वो आईपीएल की तरह बॉलिंग करवाता है तो कोई उसका हाल नहीं है, भारतीय टीम को कोई पूछने वाला नहीं है। अगर वो पूरी स्ट्रेंथ के साथ बॉल करवाता है, फिट होकर जैसे बॉल करवाया जाता है उस तरह अगर बॉल करवाता है तो बुमराह को साथ मिल सकता है। अर्शदीप, बुमराह, मोहम्मद सिराज और hardik Pandya का एक कॉम्बिनेशन बनेगा और बड़ा ज़बरदस्त बनेगा अगर ये पूरी फॉर्म में बॉल डालते हैं। और भारतीय अवाम का जो तकाजा है कि ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड और इंग्लैंड को हराना है, बॉलर्स के सर के ऊपर मैच जीते जाते हैं। अगर ये बॉलर्स परफॉर्म करेंगे तो ये भारतीय टीम इंग्लैंड, ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड को हराने में कामयाब हो जाएगी। अगर बॉलर सपोर्ट नहीं करते तो भारतीय टीम का जो मुकद्दर है वो जलालत और शिकस्त है जो कि उसको मुसलसल मिलती आ रही है। ये देखिएगा आप, अगर भारतीय टीम इन टीमों को नहीं हराती, हार के आ जाती है, अगर पाकिस्तान को हरा देती है या पाकिस्तान से भी हार के आ जाती है तो भारतीय टीम को इंडिया के अंदर वेलकम करने वाला भी कोई नज़र नहीं आएगा। तो दोस्तों, आपको हमारा यह प्रोग्राम कैसा लगा आप हमें कमेंट में जरूर बताइएगा। नेक्स्ट वीडियो में दोबारा आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।